हाई अव्रिवान मैं आपका दोस्ता है सुवागत करता हूँ अपने चनल्ल पे आज हुआ है कमाल चाइना में रियल्मी और रेड्मी के दो फोन सामने आया है रियल्मी एक्स फिफ्टी एम जो लॉंच हो गया है जिसको हम कह रहे थे रियल्मी एक्स फिफ्टी यूथ एडिशन आ सकता है साथ में सामने आया है रेड्मी टैन एक्स फोर जी तो दोनों फोन की बात करते हैं इस वीडियो में बढ़िया लागे तो एक लाइक शरू कीजे न्यू है चनल पर तो सब्सक्राइब कीजे तो शरू करते हैं आज की वीडियो पहले हम बात कर लेते हैं रियल्मी एक्स फिफ्टी एम की ये फोन बिल्कुल सिमिलर लगेगा आपको रियल्मी एक्स फिफ्टी की तरह मगर थोड़ा सा डाउन ग्रेडिट करके सस्ता लॉंच किया है 6.57 एच की डूल पंच फोल IPS LCD स्क्रीन मिलती है फुल एच्टी प्लस डिस्प्ले क्वालिटी के साथ 20 बाइन और 90.4 स्क्रीन टू बॉड़ी रेशो मिलेगा 120 हर्स का रिफ्रेश रेट और साइड मॉंटेट फिंगर प्रिंट सेंसर तो सेम है रेल्मी एक्स 50 में लुक्स बहुत सेम आपको पिचानी पिचानी लगएगी जो अब लास्ट येर से हम देख रहे है क्योंकि मैं को लगता है कि Realme XT, Realme X2, Realme X50 Pro, Realme X50, Realme X50M अब ये साथ में रख लो तो आपको मुश्किल हो जाएगा पेचाना है कि हमारा फोन इसमें से कौन सा है भाई भाई Realme 6P आ गया है वैसे तो बैक लूप पे तो मेरे साब से Realme को ये Realme चेंज कर लेना चाहिए बहुत जादा अबर लगने लग गया बागी बात करते हैं इसके प्रोसेसर की Snapdragon 765G के साथ आथा इंडरीनो 620 ये एक बढ़िया मिल रेंज प्रोसेसर है और इस प्राइज में काफी बढ़िया है 6GB RAM और 8GB RAM Variant Option मिलेगी आपको LPDDR4X मिलता है इसमें और जो स्टोरेज है वो सिर्फ 128GB की मिलेगी UFS 2.1 के साथ कैमरे की बात कीज़े तो 48MP का मेन कैमरा है जो Samsung GW1 वाले सेंसर के साथ आता है F1.8 aperture 6P lens मिलता है 8MP का Ultra Wide Angle और 2MP Macro और 2MP Depth Sensor Front Camera की बात की जटो मिलता है 16MP plus 2MP 16MP Sony IMX471 के साथ दिया गया है 4200mAh की बैटरी मिलेगी प्लस 30W का चार्जर मिलेगा तो प्राइज इसकी रखी है 6GB, 103GB की 2000 Yuen जो 21,000 के पास पड़ता है और 8GB की बनती है निवर 2300 Yuen जो बनता है 25,000 मुझे ये फोन बहुत जादा पसंद नहीं आया क्योंकि इसके कंपेर हम करते है Redmi K30 5G वेरियंट से वो थोड़ा सा बैटर लगता है लाइटर वर्जन में क्योंकि कैमरा उसका जादा बढ़िया है इस से बाकी अल्मोस सब कुछ सेम ही अब कह सकते हो कुछ जादा डिफरेंस नहीं है बाकी इंडिया में आने के चांसे मुझे लग रहा है Snapdragon 765G इंडिया में जल्दी आएगा बाकी देखते हैं ये Realme X3 बनके आता है या नहीं आता काफी लोगों को Realme X3 में उमीद है AMOLED स्क्रीन की मगर जो हला चल रहे है मुझे लगता है IPS LCD ही आएगी दूसरे फोन की बात करते है Redmi की Redmi 10X 4G ये भी एक नया सामने आया है और हम जिसको कह रहे है Redmi 9 हो सकता है या Redmi Note 9 चाइनल में आएगा 4G वेरियंट इसकी भी डिमेंशन सामने आगे 6.53 इंच की सिंगल पंच होल IPS LCD स्क्रीन मिलती है रियर पैनल में आपको मिलेगा इसका fingerprint sensor quad camera आप देख सकते हैं बिलकुल Redmi Note 9 Pro और Pro Max की तरह दिया गया है इसमें प्रोसेसर एक नया प्रोसेसर है जो Helio G85 है यह पहला phone बन जाएगा इस प्रोसेसर के साथ कह रहे हैं यह G80 का overclock version कह सकते हैं तो भई अब narzo series आ रही है उसको टकर के लिए कुछ तो लाना था Xiaomi ने तो भई यह लेा है Realme 10X अगर आपको याद होगा थोड़ी काफी लास्ट मुझे टेक न्यूज में पताया था रेड्मी का 10X phone आने वाला है जो मुझे इतनी जल्दी उमीद नहीं थी बहुत जल्दी आ गया तो मेरी टेक न्यूज भी लिक्स भी मेरे भी sources बढ़िया है सच हो जाती है बात करते हैं इसके कैमरे की तो इसमें भी आपको मिलता है 48MP का कैमरा और 8MP का अल्टरा वाइड 2MP प्रस 2MP का मैक्रो और टेप सेंसर 48MP का कैमरा मेरे साथ पर ये सामसंग का ही यूज किया जाएगा शायद GW2 हो सकता है क्योंकि Redmi Note 9 में वो यूज किया गया है इसमें आपको मिलेंगे 4GB और 6GB वेरियंट 64 और 108GB स्टोरेज के साथ LPDDR4-X की आप्शन मिल सकती है और UFS 2.1 बात करते हैं इसकी बैटरी की 5020 MHz की बैटरी होगी तो बैटरी काफी बढ़िया और तगड़ी होगी और अब ये रिसेंटली मॉडल आयता 22.5 वाट चार्जर तो वो इसमें चार्जर मिलेगा जो मुझे काफी बढ़िया लगा प्राइस की बात कीजा तो कहन है ये 999 यूआन से शुरू हो सकता है चाइना में जो ये वो 11,000 के पास बनते हैं और मेरे साबसे इंडिया में भी इसी प्राइस में आएगा अभी रिसेंटली रेड्मी नोट एट आया था जो दस हजार से शुरू हो रहता चाइना में भी इतनी कौस थी तो मेरे साब से इंडिया में ये 10 से 11 हजार में आएगा जो बहुत ही बढ़िया और अग्रेसिव प्राइस है तो बहुत ही इंडिया में आएगा हम इसकी उन्बोक्सिंग तो जरूर करेंगे और Realme X50 M की मैं उन्बोक्सिंग नहीं दिखाऊंगा सॉरी फॉर डैट क्योंकि मुझे उसमें कुछ खास नहीं लगा अगर आपने देखना ही है तो Realme X50 मेरे चैनल पे देख सकते हैं मैंने उसका अन्बोक्सिंग और काफी रिव्यू किये थे तो आज की वीडियो में पस इतना ही पढ़िया लगे तो लाइक जरूर कीजिए न्यू है चैनल पे तो सब्सक्राइब कीजिए मिलते हैं अगली वीडियो में जल्द ही जया हैंद वन्दे मातरम सी यू इन नेक्स्ट वीडियो